हेलो गाईज, क्या आप इस तरह का AI इमेज बनाना चाहते हैं, नाम के साथ जो की काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर ट्रेंड पर चल रहा है, तो चिंता नहीं कीजिए, आज की इस वीडियो में इस तरह का AI फोटो एडिट करने के लिए दिने वाले हैं सबसे पहले आपको प्लेस्टोर पर आना है और यहां पर सर्च करना है बिंग उसको इंस्टॉल करके ओपन करना है, ओपन करने के बाद आपको क्लिक करना है आप भी लॉगिन करने के बाद आपको प्रॉंप्ट को पेस्ट कर देना है, प्रॉंप्ट को कहां से लेना है सुन लो सबसे पहली बात है कि prompt description में नहीं दिया जाएगा, इसी वीडियो में कहीं भी दे दिया जाएगा, इसलिए full वीडियो देखें और वीडियो को skip नहीं करना है, नहीं तो आप prompt को खोजते ही रह जाईएगा, लेकिन prompt नहीं मिलने वाला है, prompt को कैसे copy करना है, अच्छा किये हैं, उसे पर क्लिक करना है, select होने के बाद आपको select text पर क्लिक करना है, select text पर क्लिक करने के बाद आपको copy वाले option क्लिक करना है, तो आपका prompt copy हो जाएगा, paste करने के बाद आपको यहां पर अपना नाम लिख लेना है, अपना नाम लिखने के बाद आपको create वाले option पर क् कुछ समय तक बेट कर लेना है, क्योंकि हमारा फोटो अभी क्रियेट हो रहा है, जब तक फोटो क्रियेट हो रहा है, तब तक हमारी इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, फाइनली आप देख सकते हैं, हमारा फोटो बन के रेडी हो चुका है, जो की काफी इंट्रेस्टिंग दिखने में लग रहा है, थ्री डी में है, इसी तरह का आप बहुत सारे फोटो क्रियेट कर सकते हैं, फोटो को डाउनलोड करने के लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर आप देख सकते हैं, हमारा फोटो डाउनलोड हो गया है, तो उमीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा, थोड़ी सी भी अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, और हो सके तो ऐसा ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई